Welcome to the second class of O-Level Mac, Topic as Percentages. अब इस वक्त आपके पांस तो बज रहे होंगे शाम के 7 बजे, लेकिन जो स्क्रीन पे आपको घड़ी के टाइम नजर आ रहा है, वो 4 बज के 3 मिनट पे. ऐसा क्यूं है? इस ये कि शाम के वक्त नेट के कनेक्शन के इशूस होते हैं, जैसे के Percentage के पहले लेक्शर में थे, वो तो संड़े की दुपहर थी, तो जो Prime Time होता है, उसमें थोड़ा सा Live Stream तो आपको अपने वक्त पे मेलेगा, लेकिन थोड़ा सा Net के इशू है, तो To Be On The Safe Side, To Ensure A Behrterine Quality of Recording, तो मैं पहले से इसको रिकॉर्ड करके इसको मैं प्रेमियर में कर दिया करूँगा, ताकि आप लोग इसको अपने वक्त पे अराम से देख सकें, तो चले, क्लास का आगास करते हैं, हम लोगों ने कल Percentages के तीन Concepts हमने पड़े थे, उसके Question Practice किये थे, वो Paper 1 के थे, आज Paper 2 के Questions प्राक्टिस करते हैं, मैं अपना Calculator जरा तयार कर लूँ, अपने सामने कर लेता हूँ, मेरा Calculator बिल्कुल तयार है, तो मैं अंडरलाइन करता हूँ, पेला Question देखते हैं, इससेस, Jasmine earns 12.50 तो मैं अंडरलाइन करता हूँ, इसका जो आवर्ली रेट जो वो एर्न करती है, दात इस 12.5 पॉर इच आर, शी इस गिवन 38 आर्स इच वीक, शी इस गिवन अपे इंक्रीस उफ 6%, अब बात हो रही है, तो मैं असान यह है, को 12.5 को मुल्टिप्लाइ कर देते हैं, 38 से, तो 12.5 मुल्टिप्लाइ बाइ 38 बेसिक एवरी डे माट्स है, दात कमसाग तू बी 475 डॉलर्स, उसको जो इंक्रीस मिल रहा है, वो 6% का मिल रहा है, यानि, ओरिजनल पे वर्सस दे फाइनल पे, ओरिजनल अगर 100 है, 6% इंक्रीस के बाद 106 हो गया, औरिजनल जो है वो 475 है, तो फाइनल हो गया, X, cross-multiply करें, तो देफो X into 100, इस 106 into 475, अब conceptually, इस इस उस दू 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 शू अब प्राक्टिस यस्टरए, जचिब आप विगर, ज एखोन वरी दिफिकल्ट रुट्स, तो सीधा सीधा आप working करें and that comes out to be 503.5 dollars मैंने अगले पेच पर answers भी रगा दिये ताकि उसी वक्ड डबल चेक हो जाए लेकिन एक चीज जिस पर मैं emphasize करना चाहता हूं वो यह है कि हमेशा questions thoroughly पूरी तरह solve करने के बाद फिर चेक किया करें दूसरी चीज जिस पर emphasis होना चाहिए और मैं हमेशा करता हूं वो यह है कि show every single step do not leave any stone unturned हर चीज बताए examiner को clear cut बताए अच्छा जी अब आजाए पार टू पार टू क्या है अब्दुल earns 525 each week अब यह hourly नहीं है यह weekly rate है he moves to a new job where he earns 462 each week calculate the percentage reduction अब इसके पैसे कम हुए तो यह original जो इसकी pay थी वो थी 525 और जो final पे है इस sense में कि 2 का comparison में final यह हो गया that is 462 subtraction करते हैं 462 minus 525 यह 525 minus 462 so यह जो difference है positive हम उसको लेते हैं that is 63 dollars जो original है वो यह है the original goes down in the denominator and the difference 63 goes up multiplied by 100 so therefore 63 into 100 divided by 525 that comes out to be exact 12 percent toh 12 percent की reduction हुई in his earnings in new job अब आजाएं तीसरे पार्ट पे तीसरे पार्ट में क्या कहरें maria is given a pay increase of 3 percent after the pay increase she earns 2472 each month calculate her monthly payment before the pay increase तो आप column बना लें जैसे original और final बनाते हैं जैसे cost और selling का बनाते हैं so it's before and after अगर पहले इसकी तंखा 100 थी तो अब हो गई 203 अगर पहले इसकी तंखा y थी तो अब हो गई 2472 फिर से ratio proportion का game है जो के maths की जान है y into 103 that is equals to 100 multiplied by 2472 so therefore 2472 multiplied by 100 and equal करने के बाद divided by 103 और यह value आती है 2400 इसका मतलब है इसकी original pay 2400 डॉलर थी 3% increase के बाद 2472 हो गई तो यह straightforward question है अब मैं जो जो चीजे हैं वो मैं underline कर लेता हूं इसका answer यह है इसका answer 12% है इसका answer 2400 है 503.5 12 और 2400 503.5 12 और 2400 all good all set to go अगले question में आते हैं अब यह थोड़ा सा बड़ा question है तो मैंने यह किया है कि यहां पूरा question मैंने लिखा हुए यह इसके नीचे answers लिख दिए और फिर इसको दो हिस्सों में काट दिया है ताके आराम से हम इसकी working देख सकें तो चलें पहले हिस्से पर आप ज़रा फोकस कर ले पढ़ ले एक मरतबह देर टू वराइटीस ओफ टी एक का नाम है हाई ब्लेंट एक का नाम है नॉर्मल ब्लेंट हाई पर फोकस नॉर्मल पर फोकस they are mixing by mixing they are made by mixing great A leaves with great B leaves दो किसम के चाय के पते हैं उनको mix करते हैं तो ये ब्लेंट वजूद में आता है अगर मैं बात करूँ हाई ब्लेंट की तो पर्ट बन में वो बात कर रहा है हाई ब्लेंट हाई ब्लेंट में क्या होता है The ratio of the masses of grade A to grade B leaves is 3 is to 2. 3 is to 2 का ratio होता है A is to B का. Find the mass of grade A leaves used in making 250 grams of high blend. इसका मतलब है A का जो ratio है वो है 3 divided by 3 plus 2. B का जो ratio है दातस 2 divided by 3 plus 2 यह जो ratio है यह एक किसम की probability ही है. सही है? तो 250 gram की बात हो रही है. इसमें से बात होगी A की grade A leaves. कितना बज़न इसका लगेगा? तो आप कहेंगे 3 divided by 5 multiplied by 250. सिंपल सी working है. This comes out to be 150 grams. इसका मतलब है 150 gram A की पत्ती दलेगी और 100 gram B दलेगा तब जाके वो 200 gram बनेगा और उसका वज़न किस रेशो में? 3 is to 2. अच्छा जी. अब आज़ें second part में. अब बात हो रही है normal blend की. ठीक है? नॉर्मल पत्ती है. मिक्सिर है. It says 1 kg is made by using 450 grams of grade A leaves. 1 kg यानि के 1000 gram बनता है 4500 grade A का इसका मतलब है 4500 grade B का. तो यह simple सी calculation तो आपने यहीं पर लिग दी. Find in the simplest form the ratio of masses of grade A to grade B. बहुत ही बच्छों वाला सवाल है. Grade A, grade B. A जो है साड़े 400 है. B जो है साड़े 500 है. 00 को cancel कर दें. और 5 9s are 45. 5 11s are 55. Therefore the ratio is M is to N where M and N are integers. यह चीज भी हो गई. अब क्या कह रहे है? अब तीसरे पार्ट पे आजाए. तीसरे पार्ट में कह रहे है. अच्छा यह अभी तक everyday math सल रहा था. ठीक है ना? So 250 grams of high blend is mixed with 1 kilogram of normal blend. अब आपने high blend लिया. 250 gram जो के already जिसका आपको 5 breakage है. 250 में 150 जो है वो A पत्ती है और 100 जो है वो B वाली पत्ती है. एक kilogram normal blend जो है normal blend का 1000 gram इसमें से A जो हो गया वो 4500 हो गया और जो B हो गया वो 4500 हो गया. अब क्या कह रहे? अब यह mix करने के बाद यह दोनों mix हो गए. अब यह mix करने के बाद क्या होगा? Calculate the percentage of mass of this mixture that consists of grade A leaves. यानि इसकी percentage क्या है? तो आपने 1500 को 4500 में आट किया यह हो गया 600. आपने 100 को 4500 में आट किया यह हो गया 650. टोटल हो गया कितना? 1250. Therefore, percentage of A कितना हो जाएगा? 600 divided by 1250 into 100. पहले इसको evaluate कर लेते हैं. So that is 600 multiplied by 100 divided by 1250. यह आगया 48%. तो इस पत्ती में, इस mixture में 48% A है. Therefore, percentage of B naturally would be 52%. तो यह एक basic किसम का everyday maths था. इसमें basic percentage थी. अच्छा समाज़तार किसम का सवाल था. अब आजाएं दूसरे सवाल पे. अब क्या कह रहें? During a sale, a shop sold packets of tea for 20% less. जिसको discount कहते हैं. Then the price shown on the label. तो 20% discount के बात है. अब यहाँ दो किसम के लोगों का वास्तापड़ है. यहाँ पे दोनों में बात हो रही है. 20% discount की, 20% sale की, 20% less की. यहाँ पे Elizabeth Packett had a label price, how much did she pay? तो basically this is before and after. Before is the label price and after is the actual. जैसे आप किसी sale में जाते हैं, तो label पे एक price लिखी होती है. और for example, पूरे shop में exact 20% off है. यह वो अला scenario है. यहाँ पर भी आजाएं, part 2 के अंदर. यह part B का, part 1 है, B का, part 2 है, this is before and this is after. 100 वाली चीज असी में बिलेगी, 20% कम होने के बाद. Elizabeth के ने जो चीज ली, उसकी label price है 4.5. तो actual price कितनी है? X. So therefore, X into 100, 80 into 4.5. 1 minute, 80. Multiplied with 4.5. Divided by 100. So therefore, X comes out to be 3.60. Cross multiply यूँ किया आपने, cross multiply यूँ किया, X को subject बनाती है. इसी तरीके से, Peter ने पे किया 6.2, 100 वाली चीज, असी में हो गई. लेकिन अब जो actual उसने पे किया, that is 6.2, original कितना था W, फिर से multiply करें हीूँ, फिर से multiply करें हीूँ. So therefore, W into 80 is 6.20 into 100. So therefore, 6.20 divided by 80, that comes out to be 7.75, $7.75, उसकी exact price है. Units लिखने की आदर दाले, ये भी एक basic किसम का सवाल था. अच्छा जी, double check करते हैं, पहला वाला था 150 ग्राम, साड़े 400, साड़े 500, सही 9,11, ये भी लिखा हुए, ये 48% है, ये भी सही है, 3.6 है, 7.75 है, so I should be getting an A star for this. आगे बढ़ते, ये वाला क्रशन एक नज़र देख लें, ताकि मैं हल्गी सी काफी की एक सप ले लो. तो ये टीमों के नाम है, एक का नाम है रेट्स, और एक का नाम है ब्लूस, और ये बेस्बाल माच कहलते हैं. 2014 में, 2014, there were 40,500 tickets sold at the match. 2015 में, the number of tickets was 2.4% more, calculate the number of tickets sold for the match in 2015. 2014, 2014, 2015, 2014 में, इसने, इसके tickets से 40,500, और अब ये देखना चाहरा है, इसके tickets कितने हो गए? After an increase of 2.4%, सही है? तो ये बात हो रही है, number of tickets की. अब ये बड़ा अच्छा सवाल है, आगे किसी और चीज़ की भी बात करेगा. Part 8, वही common sense है, 2014 की value, 2015 की value, 100 वाली चीज, 102.4 हो गई, तो जो 40,500 है, ये वाली चीज, X हो गई, cross multiply करें, So therefore, X into 100, that is 102.4 into 40,500. Multiply करतें, 102.4, 102.4 multiplied with 40500, सही, और आखर के दो 0s रोड़ा दें, So 41472. अच्छा, अब ये answer exact है, exact का क्या मतलब है, मैंने कहीं भी round off नहीं किया, तो this is perfectly acceptable, लेकिन, अब यहां देखें, examiner ने ये वाला answer भी दिया, जो के 100% सही है, ये वाला भी दिया, किसी ने round off कर दिया, ये वाला भी दिया, किसी ने 3 significant round off किया, but as such, if the answer is exact, मैं लिख देता हूँ, if the answer is exact, do not round off unless the examiner asks for it. examiner ने शुरू में तो लिखा हुए, if the answer is not exact, round off to 3 significant figures, मगर not exact के लिए लिखा है, exact के लिए तो नहीं लिखा है, exact है तो exact रहने दे, ये हो गया पहला part, ये वाला answer आगिया, अब 2015 पे cost of ticket जो है, वो 68.25 था, और cost of ticket वो increase हो गया 5%, 2014 से 2015, calculate the cost of ticket for the match in 2014, 14, फिर से यही कहानी बना लें, part B, ये number of tickets की बात हो रही है, ये जरा मैं side पे कर लो, ये वाला तो done हो गया है, चोटा कर ले थे, ये वाली चीज तो यहां पे done हो ले है, अब cost की बात हो रही है, so part B, इसको जरा सा हटा देते हैं, part B, अब बात हो रही है, cost of ticket, 2014 से 2015, 5% महगाई बढ़ी है, 2014 की वाल्यू क्या है, let me write this thing as W, 2015 की वाल्यू क्या है, 68.25, अराम से एक नजर देख लें, कभी कबर हैं अतनी जल्दी में देखते हैं, के mistake होती है, यह वाला जो है, यह 2015 की 68.25 है, 5% increase होगा, 14 से 15, सही है, हमें निकालना है, cost of the price for 2014, वही ratio proportion है, 2014, 2015, 100 वाली चीज, 105 में हो गई, जो चीज W की थी, मुझे नहीं पता, वो 68.25 हो गई, अगें, cross-multiply, W into 105 is 100 into 68.25, अगें नहीं साफ लिकनू इसको, जो देफो 100 into 68.25, देफो W, that is 68.25, multiplication हो गया, divided by 105, that comes out to be 65. So, 65 दॉलर was the price in 2014. अब यह दोनों पार्ट्स को मिक्स कर रहे है, और अब क्या पूच रहे है? अब यह पूच रहे है, कि calculate the percentage in fees, in दो सालों में, in the total money taken for the match, यानि वो जो revenue आ रहा है, जो input आ रहा है, वो कितना बढ़ गया? तो मैं एक काम करता हूँ, I think I'll just add a page, और मैं 2014 के statistics लिख देता हूँ, 2014, इसमें tickets कितनी थी, और इसमें price कितनी थी, और इसमें total कितना? इसी तरीके से 2015 भी लिख देता हूँ, 2014 में 65, 68.25, तो ये हो गया 65, ये हो गया 68.25, tickets जो थी, वो थी 41472, ये बढ़ गई थी, और ये वाली जो थी, ये थी 40,500, अच्छा, अब मैं अगर इसको इससे multiply करूँ, इसको इससे multiply करूँ, दो अलग-अलग total आथ, 40,500 multiplied by, अच्छा, जब आप ये class में बैठा करें, तो साथ में calculator रखा करें, सुना भी करें, लिखा भी करें, और calculator भी साथ रखें, और फिर जब एक मतबा आपको register में jot down करना हो, तो उस वक्त, जो है, वो सकून से lecture फिर से देखें, तब ही जाके आपके जहन में ये उतरेगा, तो इसको multiply किया 65 से, तो देफोर ये बड़ा सा नमबर आ गया, 2632500, और अगले नमबर पर आजए, 41472, multiplied by 68.25, और ये नमबर आया, 2830464, ये 2014 की value है, टोटल की revenue, ये 2015 की value है, difference कितना आया, subtract करें, 2830464, minus 26322632500, ये difference आ रहे है, 197964, therefore the percentage increase, that is this difference, that goes at the top, divided by the original 2632500, multiplied by 100, basic percentage का सवाल है, वो 100 से multiply किया, divide किया, 2632500, and this comes out to be 7.52% का increase, अब आराम से हम लोग फिर से highlight करते हैं, questions को फिर से देखते हैं, ये आखरी पार्ट का answer है, ये 55 डॉलर दूसरे पार्ट का answer है, ये 41472 पहले पार्ट का answer है, let's double check, बिसम अला करते हैं, 41472 तो हम पहले ही चेक कर चुके हैं, 65 डॉलर भी चेक कर चुके हैं, 7.5, 7.6 के दर्मियान, नहीं, हम exact देंगे, 7.52 क्यों, क्योंके हमारा answer इस answer की basis पर judge होगा, किसी ने ये किया होगा, तो दूसरा आया होगा, किसी ने ये किया होगा, तो तीसरा आया होगा, तो examiner ने थोड़ी सी आजादी दिये, हम लोग असूलों की पाबंदी करेंगे, हम किस असूल की पाबंदी करेंगे, if the answer is not exact, do not drown off, तो हमारे flawless किसम के माशाला से answers आरे, ठीक है, I hope you people are understanding it, or enjoying it, असल चीज माथ में ये है, कि if you enjoy doing math, naturally, you would get a good command of it, naturally, you would be ending up with very very high grades, इंशाला, अच्छा जी, ये भी एक जानदार सवाल है, पहले पूरा सवाल पढ़ ले, और फिर उसके तुकड़े तुकड़े करके, हम लोग वर्किंग करते हैं, इसमें ये कह रहे, कि Mr. Smith bought three companies, this is alpha, beta, gamma, ठीक है, जो लोग physics पढ़ते हैं, तो वो जानते हैं, this is alpha, this is like beta, this is like gamma, लेकिन अफ्कोर्स, we won't be using this physics symbol, we would simply call it A, B, and G. ये तीन companies के नाम है, for a total of, ये कितने zeros हैं, 80 लिखे हैं, उसके बाद, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अच्छा, पहले इन zeros के बारे में जड़ा सी बात कर लेता हैं, जब हम लोग बात करते हैं, million की, that is thousand multiplied by thousand, ये असूल याद रखे, million is thousand into thousand, that is ten raised to power of six, अगर हम billion की बात करेंगे, that is a million times a thousand, that is ten to the power of nine, अगर हम trillion की बात करते हैं, that is a billion multiplied by a thousand, that is ten to the power of twelve, फिर से देख लें, million, ten to the power of six, billion, ten to the power of nine, trillion, ten to the power of twelve, six, nine, 12 की कहानी, पहली कहानी कहानी कहान से आती है, हजार हजार का कॉम्बो, फिर उसके बाद million को हजार से multiply करें, तो billion हो जाएगा, billion को हजार से multiply करें, तो trillion हो जाएगा, तो ये तीन चीज़े अब जहन में रखें, अच्छा, अब यहाँ पर आते हैं, ये इतने हिस्से की पहले में working करता हूँ, सबसे पहले में काम ये करता हूँ, कि ये वाली जो value है, इस value के इतने zeros में carry करूंगा, तो मेरे गलती के chances बहुत बढ़ जाएंगे, मैं सीधा सीधा लिखता हूँ, this is ATM, where M stands for millions of dollars, ठीक है, यहां तक सब्सक्राइब है, millions कर देते हैं, the amount he paid for these companies, अब एक एक अलफास पे गौर करें, इसने खरीदी तीन companies, और जो amount इसने पे की है खरीदने में, like the cost price, they were in the ratio of 4 is to 5 is to 7, calculate how much he paid for each company, अब यहां पे इसको, question number 3 का, जो information है, वो cost की बात हो रही है, कितनी कीमत पे इसने खरीदी, इसने खरीदी 80 million dollars बट, किस ratio में खरीदी, 4 plus 5 plus 7, 9 plus 7 is 16, जो company A है, that is 4 out of 16, company B जो है, इसका ratio है 5 out of 16, company C का जो ratio है, that is 7 out of 16, किस चीज का, 80 का, किस चीज का, 80 का, किस चीज का, 80 का, और calculation, even though it's a paper 2 question, इतनी आसान हो जाती है, the reason being, कि अगर आपको यादो, 16 1 जा और 16 5 जा, तो यहां 5 आ गया, तो इस 5 की वज़ा से, यह 20 हो गया, 16 और 5 यह हो गया, 25, 16 और 5 यह हो गया, 35, and the unit is the same, millions of dollars, millions of dollars, millions of dollars, 20 million, 25 million, 35 million, ठीक है, यह इस तरीके से कल दिया, अब जिस इमाजन का, आप इतने zeros कालकुलेट करते, तो इसमें लिखने में भी वगज़ाय होता, तो आपने अपनी आसानी ढूंडी, आप एक्जामिनर को बता दे के, मैं इसको मिलियन में लिक रहा हूँ, एक्जामिनर विल बी मोदन हपी, विल बी मोदन हपी, के माशाललह आप इतनी forward thinking रखते हैं, आप आगे का सोच सकते हैं, आप problem को simplify करना सीख सकते हैं, अब क्या चारहे हैं, इसने का how much you paid for each company, तो ये part A जो है, ये done होगिया, part B की बात करते हैं, ये जरा सच चुकी था, when he sold the company, अब ये selling price की बात कर रहे हैं, जब इसने बेचा, तो he made a profit of 12% on 80 million, तो 12% of 80 million, 12 एज़ा, तो पहले इसको लिखे, 12% of 80 million, ये 0 इससे कटा, और यहां A 12 जा 96 हो गया, 96 divided by 10, that is 9.6 million का, इसने profit किया, यहां तक सही है, अब जो इसने profit किया, वो 9.6 million का है, अभी क्या चारहे है, इसने का calculate the profit he made on the sale of three companies, ये तो वाशालाह निकल गया, हाँ, अगर ये selling price पूछता, तो मैं कहता कि 80 million इसकी cost price है, 9.6 million इसका profit है, तो अब अगर ये बेचना चाहेगा, अगर वो कहता कि इतने profit में ये बेचना चाहता है, तो ये total कर लेंगे, लेकिन खेर, let's not confuse you, कि इसको मैं भी हटा देता हूँ, बस profit तक ही बात करते हैं, अब आगे क्या कह रहे हैं, when he sold the company, ठीक है, he made a profit of 25% on alpha, अच्छा, फिर मैं एक चीज फिर से पढ़ दो, ये इसने sell किया, तो 12% फाइदे पर sell किया ने, इसने, ठीक है, इसका मतलब है, ये जो value है, this is the profit, ये मैं फिर से लिख दो, ये जो 9.6 million है, ये profit है, तो 9.6 million जो है, वो profit है, लेकिन, अब वो क्या हुआ, ये profit कहां से आया, उसने 25% alpha company का profit नकाला, 10% beta company का loss नकाला, तो alpha की जो कीमत थी, वो I think थी 20, मैं फिर से देख लूँ, alpha की 20, फिर 25, फिर 25, alpha की 20 थी, A की 20 थी, B की जो थी, वो 25 थी, और C की जो थी, वो 35 million थी, इसने, जो profit ये बनाया, ये यहां से भी निकाला, यहां से भी निकाला, यहां से इसने profit निकाला, यहां पे इसको नुकसान हुआ, कारोबार में कभी फाइदा भी होता है, कभी नुकसान भी होता है, और यहां से भी इसको फाइदा हुआ, ये तीनों चीज़ करके, profit plus है, loss minus है, ये plus है, ये सब मिला जला के इसको 9.6 का overall profit हुआ अब जो 25% है अब फिर से underline करें जो 25% है उसने A पे कमाया 25% profit A पे lost 10% B पे calculate the profit value यानि वो profit कितनी है on A calculate the percentage profit he made on J अच्छा जी अब क्या करें 25% of 20 that's 25 over 100 of 20 0-0 cancel हुआ 2 into 25 is 50 50 divided by 10 is 5 million 5 million का मुनाफ़ा यहां से हुआ 10% of 50 that's 10 over 100 of 50 0-0 cancel हुआ this comes out to me 2.5 million यह 5 million का profit है यह 2.5 million का loss है इन दोनों को जमा करेंगे तो यह positive है यह negative है जब इसका net profit इन दोनों से आ रहा है that is 2.5 million यह इन दोनों से आ रहा है सही है? लेकिन overall profit कितना है overall तो 9.6 है so the difference between total and net profit of A and B is कितना है? 9.6 minus 2.5 यह हो गया 7.1 million 7.1 million इसने इस 35 million की basis पे बनाए so therefore the percentage would be 7.1 divided by 35 into 100 जंदगी कितनी आसान हो जाती अगर यह सरफ 7 रखता तो मैं लिखता 7.1 जा, 7.5 जा सीदा सीदा 20% आ जाता है लेकिन अब सीदा सीदा नहीं आएगा that is why it's a paper 2 question that is why calculators are allowed so 7.1 divided by 35 तो this comes out to be multiplication by 100 के बाद 20.28% यह मैंने answer दिया है 4 significant figures में तो यह round हो जाएगा 20.3% correct to 3 significant figures अब यह देख लें बड़ा ही जांदार किसम का सवाल है company A में फाइदा बना रहे company B में नुकसान बना रहे A और B का मिलाखे A का फाइदा 5 million A का नुकसान 5 million overall positive negative को करके overall इतना आ गया लेकिन overall फाइदा तीनों company का तो यह था 9.6 तो 9.6 और 2.5 का difference आ गया 7.1 यह किसमे से बनाए यह 35 million की basis पर बनाए तो इसकी basic percentage जो निकालते हैं वैसी इसकी basic percentage निकाल ले अच्छा जी part D पर आजाए इसको मैं यहीं fit करता हूँ part D वाली चीज जब बेची तो उसने 60% का फाइदा किया 60, 100 plus 60 is 160 Mr. Smith ने ख़वी दी 80 million की तो जोन्स को कितने की पड़ी W की पड़ी वही वाला concept आ गया मेरे खाल से 50 answer आएगा क्योंके ratio मुझे नजर आ रहा है So therefore W into 80 is 100 into 160 therefore W is 100 into 160 divided divided by 80 simplify करेंगे So 100 into 80 मैंने आगे पीछे लिख दिया माई बाट W into 160 is 100 into 80 therefore W is 100 into 80 divided by 160 81 जा 82 जा this comes out to be 50 this is 50 million क्योंके ये 80 million था तो ये 50 million आ गया therefore Mr. Jones को जो company पढ़ी थी वो 50 million dollars 50 times 10 to the power 6 dollars scientific notation में भी लिख सकते हैं या 50 ती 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 जीरोs कॉमा फिर तीन जीरोs that is the answer for this particular part अच्छा जी आगे बढ़ते हैं answers डबल चेक कर लेते हैं ये हो गया 20, 25, 35 ठीक है मैंने उस तुपको millions में लिखा है इसने सारे zeros लगा है अब working कर ले millions में बाद में zero लगा दीजेगा ये 9.6 million है ठीक है ये वाले यूं करके ये उसका profit है 5 million ये 20.3% है ये 50 million so everything is all good ठीक है तो यहाँ पर मैं आज का lecture रुखता हूँ so lecture number two percentages का अलहमदलिल्ला हमने बहुत ही थरली कर लिया अब इन्शालला कमेंट्स में आप लोग लग सकते हैं कौन सा lecture कौन सी चीज़ को आप pursue करना चाहते हैं देखें थोड़ा सा ये देख ले कि O-Level Math में पहले तो ये समझ ले कि एक तो आपका everyday math है ठीक है और इसी तरीके से आपका algebra है indices और factorization और quadratex जिसके कुछ word problems भी हमने किया थे इसी तरीके से और भी बहुत सारी छोटी छोटी चीज़े हैं फिर मैं सिर्व नाम लिख देता हूँ शायद आपको घंटी कोई बज़े सर में दमाज में vectors हो गिया transformation हो गिया mensuration हो गिया mensuration में 2D भी आता है mensuration में 3D भी आता है लोगों को 3D बहुत ज़ादा मश्किल लगता है coordinate geometry and kinematics भी आ गिया इसी तरीके से trigonometry भी आ गिया इसी तरीके से probability एक भारी chapter है sits in wind diagram this is another chapter और इसके इलावा क्या है इसके इलावा बहुत कुछ है इसके इलावा आपके पास functions है graphs of functions यह concept है आपके पास statistics वाला part है which is histogram and cumulative frequency and pie chart and bar chart इस तरह की basic चीज़े है तो यह जो major chapters है at the top of my head जो मुझे भी याद आ रहे थे मैंने वो लिख लिए तो इन्शाला ताला फिर हम लोग मिलेंगे Sunday के दिन ठीक है so now Sunday 2-3 पी-म और उसमें फिर कोई नया topic जो है वो हम लोग स्टार्ट करते हैं Take care Allah Hafiz